नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में दो से खुलेंगे स्कूल, नौ अगस्त से शुरू होगी कक्षाएँ। झारखंड के सरकारी हाई स्कूल तथा प्लस टू स्कूल सोमवार से पूरी तरह खुल जाएँगे। हालाँकि स्कूलों में अभी शिक्षक और अन्य स्टाफ ही आएँगे। स्कूलों में अगले सप्ताह से ही कक्षाएँ संचालित होगी। उम्मीद की जा रही है कि कक्षा नौवीं से बारहवीं की ऑफलाइन पढ़ाई नौ अगस्त से शुरू हो जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग सोमवार को इस संबंध में विस्तृत गाइडलाइन जारी करेगा। बता दें, स्कूलों को खुलने पर शिक्षक एक सप्ताह स्कूलों में साफ सफाई और सैनिटाइजेशन सुनिश्चित करने का काम करेंगे। झारखंड में सात अगस्त तक बारिश। झारखंड में फिलहाल बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है। हफ्ते भर राज्य में मेघ गरज के साथ हल्की बारिश होती रहेगी। अधिकतम तापमान में वृद्धि का अनुमान है। बता दें, बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका है। झारखंड के उत्तरी तथा दक्षिणी पूर्वी हिस्सों में मेघ गर्जन होगा। इस दौरान हल्के से मध्य दर्जे की बारिश के आसार हैं। राज्य में अगले दो से तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि का अनुमान है। सात अगस्त तक राज्य में हल्की बारिश होती रहेगी। बिना वैक्सीनेशन बच्चों को विद्यालय बुलाना ठीक नहीं, अभिभावक संघ। सोमवार 2 अगस्त से आईसीएमआर के गाइडलाइन के तहत और राज्य सरकार के आदेश के अनुसार झारखंड के स्कूल खुलने के लिए तैयार हो रहे हैं। बता दें, कई स्कूलों ने अपने परिसर और क्लास के रूम की साफ सफाई शुरू कर दी है। वहीं झारखंड अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय ने कहा है कि बिना वैक्सीनेशन कराए नौवीं से बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए स्कूल खोलने की अनुमति और 18 वर्ष से ऊपर के छात्रों को लेकर कोचिंग सेंटर खोलने का राज्य सरकार का आदेश अव्यवहारिक है। स्कूल खोले जाने से पूर्व शिक्षक, शिक्षकेतर कर्मचारियों व अन्य स्टाफ को कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन लगाना अनिवार्य किया जाना चाहिए ताकि अभिभावक व छात्र निश्चित रहें। अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए पुलिस मुख्यालय ने बनाया स्पेशल सेल। झारखंड में अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए पुलिस मुख्यालय ने एक स्पेशल सेल का गठन किया है। यह सेल अपराधियों पर पैनी नज़र रखने के साथ साथ जिला पुलिस की मदद से उन पर कार्रवाई कर रहा है। इस संबंध में झारखंड पुलिस के प्रवक्ता आईजी अभियान अमोल वी होमकर ने रविवार को बताया कि मुख्यालय स्तर के एक विशेष सेल का गठन किया गया है। यह सेल संगठित आपराधिक गिरोह पर नजर रख रहा है। गिरोह के सदस्यों को चिन्हित किया जा रहा है। कुख्यात अपराधी जो जेल में रहकर अपना गिरोह चला रहे हैं, उनके गिरोह के साथी कब जेल से निकल रहे हैं, जेल से निकलने के बाद वे क्या कर रहे हैं, इन सभी गतिविधियों पर स्पेशल सेल नजर रख रहा है।
हाई स्कूलों के शिक्षकों को मिलेगा प्रमोशन। झारखंड के हाई स्कूलों के शिक्षकों को प्रमोशन दिया जाएगा। इसके लिए सभी जिलों से स्नातक शिक्षकों की सेवा संपुष्टि, वेतन संरक्षण, सेवा निरंतरता, प्रवरण, वेतनमान में प्रोन्नति और सेवानिवृत्ति संबंधित रिपोर्ट उपलब्ध कराने को कहा गया है। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने जिलों को 10 अगस्त तक रिपोर्ट उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। जिलों को शिक्षकों की नियुक्ति का साल, शिक्षकों की कुल संख्या, बारह बरस की सेवा पूरी करने वाले शिक्षकों की संख्या और वरीय वेतनमान पाने वाले शिक्षकों की संख्या बतानी है। कोविड वैक्सीन बनी कवच, टीका नहीं लेने वाले ही हो रहे बीमार। कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव में वैक्सीन कितनी कारगर है, इसे झारखंड में संक्रमण के वर्तमान आंकड़ों से समझा जा सकता है। आंकड़े बताते हैं कि वैक्सीन की दोनों डोज लेने वाले गिने चुने लोग ही संक्रमित हुए हैं। जिसने एक डोज भी ली है उसे भी कोरोना या तो छू नहीं सका या संक्रमण की चपेट में आने के बाद भी ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है। बता दें, वैक्सीन ने उनकी इम्यूनिटी का स्तर ऐसा बनाए रखा है कि वह संक्रमण से आसानी से लड़कर रहने में सफल रहे हैं। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र 15 अगस्त के बाद। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र 15 अगस्त के बाद आहूत होगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और संसदीय कार्य मंत्री के बीच विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर मंत्रणा हुई। जानकारी के मुताबिक विधानसभा का मानसून सत्र पाँच से सात कार्य दिवस का होगा और इस दौरान जरूरी विधायी कार्य निपटाए जाएंगे। मानसून सत्र की तारीख कैबिनेट की अगली बैठक में तय होगी। इधर मानसून सत्र को लेकर विधानसभा सचिवालय तैयारी में जुट गया है। प्राथमिक स्कूलों के सभी शिक्षकों को स्कूल आना अनिवार्य। भले ही झारखंड में अभी कक्षा एक से आठ तक के बच्चों की ऑफलाइन पढ़ाई शुरू नहीं होगी, लेकिन प्राथमिक स्कूलों में सभी शिक्षकों को स्कूल आना अनिवार्य होगा। बताया जाता है कि सोमवार को जो गाइडलाइन जारी होगी उसमें इसे भी अनिवार्य किया जाएगा। अभी तक प्राथमिक स्कूलों में भी रोस्टर के अनुसार पचास प्रतिशत शिक्षक स्कूल आ रहे थे, लेकिन अब सभी शिक्षकों को स्कूल आना अनिवार्य होगा। वहीं कक्षा नौवीं से बारहवीं की कक्षाएं लेने हेतु स्कूल आने वाले सभी शिक्षकों का दोनों डोज का टीका लेना अनिवार्य किया गया है। माध्यमिक शिक्षकों का ऑनलाइन प्रशिक्षण शुरू। निष्ठा 2.0 कार्यक्रम के तहत हाई तथा प्लस टू स्कूलों के प्रधानाध्यापकों एवं शिक्षकों का ऑनलाइन प्रशिक्षण रविवार से शुरू हो गया है। दीक्षा पोर्टल के माध्यम से यह प्रशिक्षण ऑनलाइन दिया जा रहा है। राज्य में अब तक दस हज़ार माध्यमिक शिक्षक दीक्षा पोर्टल पर निबंधित हैं, जबकि पाँच हज़ार अन्य शिक्षकों को प्रशिक्षण शुरू होने से पहले निबंधित होने के लिए निर्देश दिए गए थे। झारखंड में सत्ताईस नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, पूर्वी सिंहभूम से छः, बोकारो से पाँच, रामगढ़ से एक, देवघर से एक, गिरिडीह से एक, खूंटी से एक, चतरा से दो, जामताड़ा से एक, साहिबगंज से पाँच, दुमका से दो मिले हैं। झारखंड में चौबीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ चौवन है। भारत में चालीस हज़ार छः सौ सत्ताईस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख आठ हज़ार तीन सौ तैंतालीस है।
कंबल घोटाला में दोषी झारक्राफ्ट के अफसरों के खिलाफ होगी कार्रवाई, मुख्यमंत्री। झारखंड में झारक्राफ्ट द्वारा कंबल की खरीदारी में बरती गई अनियमितता के दोषी अफसरों के खिलाफ कार्रवाई की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस घोटाले की एंटी करप्शन ब्यूरो से जांच से संबंधित अद्यतन स्थिति की जानकारी प्राप्त करने और झारक्राफ्ट के दोषी पदाधिकारियों के विरुद्ध अनुशासनात्मक और दंडात्मक कार्रवाई प्रारंभ करने के लिए झारक्राफ्ट के प्रबंध निदेशक को निर्देश देने संबंधी प्रस्ताव को अपनी स्वीकृति दे दी है। ज्ञात हो कि झारक्राफ्ट के द्वारा हरियाणा के पानीपत से कंबल की खरीदारी की गई थी। रेडियो से भी स्कूली बच्चे कर सकेंगे पढ़ाई, हजारीबाग में बच्चों को मिला रेडियो सेट। कोरोना वायरस संक्रमण के मद्देनजर लॉकडाउन के कारण स्कूलों के बंद होने से बच्चों की पढ़ाई प्रभावित न हो, इसके लिए ऑनलाइन समेत अन्य प्रक्रिया अपनाई जा रही है। झारखंड शिक्षा परियोजना के द्वारा स्कूली बच्चों तक मोबाइल के जरिए कंटेंट पहुंचाने एवं रेडियो प्रसारण कर बच्चों को शिक्षा से जोड़ा जा रहा है। बता दें, इसी के तहत लायंस क्लब हजारीबाग की ओर से इचका प्रखंड में 25 दलित टोले के गरीब बच्चों को एक एक रेडियो सेट दिया गया। कांस्य पदक जीतने पर PV Sindhu को बधाई। भारतीय स्टार PV Sindhu ने टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीतकर इतिहास रच डाला है। सिंधु ने चीन की आठवीं वरीय ही विंग जियाओ को इक्कीस तेरह, इक्कीस पंद्रह से हराकर महिला एकल स्पर्धा का कांस्य पदक जीता। इसके साथ ही सिंधु लगातार दो ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी PV Sindhu को दूसरा ओलंपिक पदक जीतने के लिए बधाई दी है। 20 अगस्त से झारखंड के सभी मंडलों में भाजपा के विरोध प्रदर्शन। दीपक प्रकाश। झारखंड बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने राज्य में गिरते कानून व्यवस्था को लेकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि राज्य में लॉ एंड ऑर्डर नाम की कोई चीज़ नहीं रह गई है। उन्होंने कहा कि हर दिन करीब पाँच लोगों की हत्या, दुष्कर्म और अपहरण हो रहा है। इस मसले को भाजपा गंभीरता से लिया है। आगामी 20 अगस्त से राज्य के सभी मंडलों में बीजेपी सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करेगी। बता दें, प्रदेश कार्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए सांसद दीपक प्रकाश ने कहा कि राज्य की हेमंत सरकार के उन्नीस महीने के कार्यकाल में उनासी सौ अठहत्तर हत्या, सत्ताईस सौ ग्यारह दुष्कर्म, चौबीस सौ अपहरण, पाँच सौ अड़तीस नक्सल वारदात, बारह सौ छब्बीस लूट डकैती और ग्यारह लोगों की डायन हत्या से राज्य की जनता भयभीत। तीन लाख खाली पदों पर बहाली करे सरकार, दीपक प्रकाश। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि भाजपा राज्य की बर्बादी नहीं देख सकती है। राज्य में बिगड़ती कानून व्यवस्था, किसानों की समस्या, युवाओं के हक और अधिकार, महिलाओं के सम्मान के लिए भाजपा कार्यकर्ता आगामी 20 अगस्त से सड़क पर उतर कर राज्य सरकार के खिलाफ जोरदार आंदोलन करेगी।
उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार रोजगार के मुद्दे पर युवाओं के साथ वादा खिलाफी कर रही है। नियुक्ति वर्ष प्रत्येक वर्ष पाँच लाख की नौकरी वरना संन्यास लेने के वादा धोखा साबित हो रहा है। उन्होंने कहा कि तीन लाख उनतीस हजार पद रिक्त पड़ा है। पारा शिक्षक, आंगनबाड़ी संविदा कर्मियों को धोखा दिया जा रहा है। मनरेगा में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी, सात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज। झारखंड की राजधानी रांची के पास इलाका अशोकनगर में मनरेगा में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी का मामला सामने आया है। सीनियर अधिकारियों के निर्देश पर अरगोड़ा सीओ ने कार्रवाई करते हुए रांची के अरगोड़ा स्थित मनरेगा मजदूर विकास संगठन के ऑफिस को सील किया है। इस मामले में बिहार के मास्टरमाइंड समेत सात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। खजाना भरने के लिए झारखंड सरकार की बड़ी तैयारी। झारखंड सरकार की नई उत्पाद नीति धरातल पर उतर चुकी है। प्रदेश के सभी 24 जिलों में शराब की थोक आपूर्ति के लिए अलग अलग कंपनियों को काम आवंटित किया जा चुका है। हालांकि शुरुआती दिक्कतों के बाद अब राज्य के सभी 24 जिलों में शराब की आपूर्ति सुचारू रूप से हो रही है। बता दें, नई वितरण नीति के तहत राज्य सरकार ने बीते दिनों शराब की थोक आपूर्ति का काम झारखंड स्टेट बेवरेज कॉरपोरेशन से छीनकर निजी हाथों में सौंपने का निर्णय किया है। कॉलेजों में नामांकन की होगी मारामारी, प्लस टू में सीटें नहीं रहेंगी खाली। इस वर्ष झारखंड बोर्ड की इंटरमीडिएट की परीक्षा में पिछले साल की अपेक्षा एक लाख पच्चीस हज़ार अधिक विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं। वहीं दसवीं में भी उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या एक लाख छब्बीस हज़ार अधिक है। इससे जहां कॉलेजों में स्नातक में नामांकन को लेकर मारामारी होगी, वहीं इस बार सरकारी प्लस टू विद्यालयों में हर साल खाली रह जाने वाली लगभग दो लाख सीटें भरने की उम्मीद है। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अब पंद्रह सौ के बदले देना होगा तेईस सौ रुपया शुल्क। अब ड्राइविंग लाइसेंस के लिए लोगों को पंद्रह सौ रुपये के बदले तेईस सौ रुपये देने होंगे। बता दें, लाइट मोटर व्हीकल और मोटरसाइकिल के लिए सरकार द्वारा प्रस्तावित शुल्क जारी किया गया है। अधिसूचना जारी होते ही डीएल का नया शुल्क आवेदकों को देना होगा। जल्द ही इसे लागू कर दिया जाएगा। बता दें, लर्निंग लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस दोनों के ही शुल्क में बढ़ोतरी की गई है। हड्डी रोग विशेषज्ञ कराएंगे ट्रैफिक नियमों का पालन। झारखंड आर्थोपेडिक एसोसिएशन एक से सात अगस्त तक बोन एंड ज्वाइंट दिवस मना रहा है। बता दें, इस दौरान लोगों को स्वस्थ रहने को लेकर जागरूक किया जाएगा। साथ ही इस बार की theme save self save one है। इसके माध्यम से यह बताने का प्रयास होगा कि कैसे अपने आप को सुरक्षित रखें और दूसरों को भी सड़क दुर्घटनाओं से सुरक्षित रखें।
राज्य और जिला शिक्षक पुरस्कार के लिए इकतीस तक चयन। राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों का राज्य और जिला शिक्षक पुरस्कार के लिए चयन किया जाएगा। बता दें, जिला चयन समिति 25 अगस्त तक शिक्षकों के नाम की अनुशंसा राज्य को करेगी। वहीं राज्य चयन समिति 31 अगस्त तक तीन शिक्षकों के नाम शॉर्टलिस्ट करेगी। इसके लिए प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने गाइडलाइन जारी कर दिया है। बता दें, जिला स्तरीय चयन समिति के अध्यक्ष उपायुक्त होंगे। वहीं उप विकास आयुक्त, जिला कल्याण पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक, अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी और जिले के दो हाई स्कूलों के वरीय प्रधानाध्यापक सदस्य होंगे। वहीं राज्य स्तरीय चयन समिति के लिए अध्यक्ष स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव होंगे। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने PV Sindhu को जीत पर दी बधाई। राज्यपाल रमेश बैस ने टोक्यो ओलंपिक में PV Sindhu को कांस्य पदक हासिल करने पर बधाई दी है। उन्होंने रविवार को कहा कि पूरे राष्ट्र को आप पर गर्व है, आपने अपनी उपलब्धि से राष्ट्र को गौरवान्वित किया है। राज्यपाल ने अपने भावनाओं को ट्विटर पर भी शेयर किया। विधायक बंधु तिर्की ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी को पत्र लिखकर वोट बैंक की राजनीति नहीं करने की सलाह दी है। साथ ही यह सलाह भी दी है कि रांची व राज्य के कोने कोने में आदिवासी जमीन की पूर्ववर्ती सरकार में लूट हुई, उस बिंदु पर भी दो शब्द बोला जाए। पूर्ववर्ती सरकार द्वारा राजधानी में कितने आशियाने उजाड़े और पुनर्वास की कोई व्यवस्था नहीं की गई। उन्होंने कहा कि झारखंड अलग राज्य गठन के बाद सबसे अधिक लंबे समय तक भाजपा ने राज्य में शासन किया। इसके बावजूद आदिवासी भूमि के गैर कानूनी तरीके से खरीद फरोख्त के मामले उजागर होते रहे हैं। बस परिचालन शुरू। राज्य सरकार के आदेश अनुसार रविवार से अंतर्राज्य बस परिचालन शुरू हो गया है। वैसे मानगो बस स्टैंड से बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल सहित तमाम राज्यों के लिए लगभग 500 बसें खुलती है। सभी बसें एक अगस्त से शुरू हो गई है। हालांकि यात्रियों की संख्या काफ़ी कम है। वहीं बिहार के लिए प्रति यात्री 50 से 100 रुपये तक भाड़ा भी बढ़ाया गया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.